आपकी लेखनी के बारे में कहा जाता है कि आपने जब प्रपोज किया था
रेणुका जी को, जी।
जी, तब भी एक कविता लिखकर प्रपोज किया था।
जी बिल्कुल। मैं, क्या था कि मैं और रेणुका जी दोनों बिल्कुल विपरीत ध्रुव के लोग हैं। वो जितनी सिस्टमैटिक हैं उतना ही मैं बेतरतीब हूँ। वो जितनी पंक्चुअल हैं, उनके लिए छः बजे मतलब छः बजे और मेरे लिए छः का मतलब होता है आठ, कि अगर आठ बजे आ गए तो मतलब छः ही बजे थे, हमने कहा तो था आपसे कि शाम को मिलेंगे। वो ठेठ अर्बन हैं और मैं ठेठ ग्रामीण भारत का निवासी हूँ। तो जब उनसे मेरी मुलाकात हुई तो उनको कविताएँ बिल्कुल पसंद नहीं हैं और मुझे कविताएँ बहुत पसंद हैं।
अच्छा,
मतलब आप ये देखें कि बड़ी विचित्रता है। वो दस बजे रात के बाद आप उनके घर पे अगर फ़ोन करेंगे तो आप ब्लैक लिस्टेड हैं और मेरा दिन ही दस बजे रात के बाद शुरू होता है। तो इस तरीके की तमाम चीज़, और फिर आपको मोहब्बत हो जाए एक ऐसी लड़की से, तो झंझट तो थी, और उस झंझट में मुझे लगा कि नहीं यार, अपन को ये रिस्क देखना चाहिए, और अपन ठेठ देहाती आदमी हो, देहाती आदमी तो मतलब चाँद पे पहुँच जाता है, तो फिर इस चाँद को जो ज़मीन पर है उसको हासिल करना कहाँ की कठिन बात है। और लफ्फाजी में बहुत दम होता है, इस बात को मैं आज मानता हूँ कि लफ्फाजी अगर आप करना चाहें जाने तो आप ये मान के चलिए कि आप किसी को भी लूट सकते हैं, किसी का दिल मतलब। तो आ, वही चीज़,
नहीं, किसी को लूट भी सकते हैं, दिल की क्या बात है,
हाँ मतलब किसी को भी लूट सकते हैं। मैं चूँकि बड़ा नॉन कंट्रोवर्शियल आदमी हूँ, इसलिए मैं अपनी बातें क्लियर करता रहता हूँ, क्योंकि खामों खा पता लगा कि किसी बात का कोई अर्थ निकल जाए। और लूट की बात है, लूट तो चित्त भी चुरा लेता है आदमी और वित्त भी चुरा लेता है, कई किस्म की चीज़ें हैं।
पैसों की लूट की बात कर रही हूँ।
तो जब रेणुका जी को हमने हिम्मत करके हमने कहा कि हम अपना स्वभाव क्यों छोड़ें, हम दस बजे के बाद के आदमी हैं, तो हमने उनको फ़ोन किया और भाग्यवश उन्होंने फ़ोन उठा लिया।
अच्छा,
और हमने पहले ही दिन घंटे भर बात की और उसके बाद से हम दिन में घंटे बढ़ाते गए। और मैं रात के दस बजे के बाद मैं कभी बारह बजे उनको फ़ोन कर देता, कभी दो बजे भी उनको फ़ोन कर देता, और वो बड़ी विनम्रतापूर्वक मेरे फ़ोन को हमेशा आंसर करती थी। और मैं उनको अपनी कविताएँ भी पहनाने लगा। अब लेकिन अंदर ही अंदर ये भी चिंता थी कि यार कहीं इन्होंने मुझे मना कर दिया तो इनकार लेना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो मैंने कहा कैसा किया जाए कि इनके ही मुंह से निकलवाया जाए कि Rana ji I love you. तो मैंने कहा क्या करें, कैसा करें। तो एक दिन रात को जब वो गोवा में शूट कर रही थी और मैं हैदराबाद में शूट कर रहा था, मैंने रात को तकरीबन डेढ़ बजे के लगभग उनको फ़ोन किया। और अब तक हम लोग बड़े परम मित्र हो चुके थे, हम तीन महीने तक लगातार फ़ोन पे ही बात कर रहे थे और हम मिले नहीं थे। जी, एक बार मिलने के बाद हम कभी नहीं मिले, हम सिर्फ फ़ोन पर ही लगातार उनके संपर्क में थे। और मैंने उनको फ़ोन किया और ये पंक्तियाँ सुनाई। आ, प्रिय लिखकर, क्या बात है यार श्वेता, आपको याद है? प्रिय लिखकर नीचे लिख दूं नाम तुम्हारा, कुछ जगह बीच में छोड़ नीचे लिख दूं सदा तुम्हारा, और लिखा बीच में क्या ये तुमको पढ़ना है, कागज़ पर मन की भाषा का अर्थ समझना है, और जो भी अर्थ निकालोगी तुम वो मुझको स्वीकार, मौन अधर कोरा कागज़, अर्थ सभी का प्यार। तो हमने कोई ऑप्शन ही नहीं छोड़ा कि चाहे अगर आप चुप भी हैं तो भी प्यार है, कोरा कागज़ है तो भी प्यार है, या झुके नयन है तो भी प्यार है। तो उन्होंने कहा कि Rana ji, I think I am in love with you and I want to express myself कि I love you. मैंने सुना, अंदर समझ लीजिए कि वो एक ऐड आता है ना कि लड्डू फूटा, वो हुआ, वो हुआ, लेकिन उसको मैंने जज्ब किया, क्योंकि ग्रामीण लोग अपने अंदर की बात को पचाने में मास्टर होते हैं। वो अपने भाव कभी भी व्यक्त नहीं कर सकते, वो फ्लैट रह सकते हैं। और फ़ोन पे हूँ तो मैंने उसको बहुत गंभीरता से और एलीट तरीके से लिया। मैंने कहा ओके, मैंने कहा आप, आप आइए अपन मिल के बात करते हैं। <laughs> और
मतलब गेंद दूसरे पाले में, अब वो सोच रही हैं कहीं ना ना हो जाए।
हाँ, हाँ नहीं, तो फिर ठीक सात दिन के बाद इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ अंठानवे मैं उनके पास गया और मैंने उनको प्रपोज़ किया और मैंने कहा कि thank you so much for accepting me.